Hello everyone, welcome to IAS PCS by aspirants. UP PCS mains में छः पेपर होते हैं, जिसमें कि पांचवा और छठा पेपर जो है वो UP SPECIAL का पेपर है। तो UP SPECIAL के हिंदी मीडियम की इस लेक्चर सीरीज़ में पेपर नंबर फाइव के पॉइंट वन पे हमने चर्चा की थी पिछले वीडियो में, और अभी पॉइंट वन के दो टॉपिक बचे हुए हैं, उस पर हम चर्चा करने वाले हैं। अगर हम बात करें पॉइंट वन की, जो हमारे सिलेबस में पॉइंट वन है, उसके चार सेक्शंस हैं। पहला है उत्तर प्रदेश का इतिहास, इसके बारे में हम लोगों ने बात की थी, और उत्तर प्रदेश की सभ्यता, इसके बारे में भी हमने बात की थी। आज हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश की संस्कृति और उत्तर प्रदेश के प्राचीन शहर के बारे में। इस वीडियो के बाद आपके पास एक बेसिक जानकारी हो जाएगी, जिससे कि आंसर राइटिंग आपके लिए आसान हो जाएगी। किस तरह के प्रश्न पूछे गए हैं, इसके लिए हम अलग से लेक्चर सीरीज लाएंगे, जिसमें पिछले साल पूछे गए प्रश्नों को डिस्कस किया जाएगा और उसके एक, उसका एक अच्छा आंसर क्या हो सकता है उसके बारे में भी चर्चा की जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक उत्तर प्रदेश की संस्कृति। इसके पहले एक बात आपसे बता दी जाए, अगर आप इस पूरे pdf को प्राप्त करना चाहते हैं तो ये फ्री ऑफ कॉस्ट नीचे डिस्क्रिप्शन में जो टेलीग्राम चैनल का लिंक है उसमें आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो उत्तर प्रदेश के संस्कृति के बारे में हम बात करें तो पहले कुछ बेसिक बात समझते हैं। यूपी जो है उसको आप जानते हैं कि सेकंड मोस्ट पॉपुलस स्टेट है इंडिया का, मतलब, sorry first most populous, first most तो बोलना ही नहीं चाहिए, पहला ही है, फर्स्ट, फर्स्ट नंबर है। पॉपुलेशन में अगर हम देखें तो उत्तर प्रदेश का स्थान पहले नंबर पर है भारत में। इसकी जो संस्कृति है वो विविध संस्कृति है, हजारों वर्ष लगते हैं किसी भी क्षेत्र की संस्कृति बनने में, और वही चीज़ उत्तर प्रदेश के बारे में भी कही जा सकती है। एक संस्कृति का विकास कैसे होता है, आपने जीएस पेपर वन में पढ़ा होगा, जब आप, अ, पढ़ते हैं भारतीय संस्कृति, वहाँ पर आपने पढ़ा होगा। तो जो भी ऐतिहासिक घटनाएं होती हैं, धार्मिक प्रथाएं होती हैं, सामाजिक रीति रिवाज होते हैं, जो परंपराएं चली आ रही हैं, वही सब परंपराएं एग्रीगेट होकर एक जगह फिर एक संस्कृति का निर्माण करती हैं। उत्तर प्रदेश की संस्कृति की कुछ खास बातें क्या-क्या हैं वो हम बात करेंगे। तो पहले हम बात करते हैं उत्तर प्रदेश की संस्कृति में फर्स्ट पॉइंट जो है वो है धर्म। धर्म से संबंधित बात करते हैं। उत्तर प्रदेश अपनी धार्मिक विविधता के लिए जाना जाता है। हिंदू भी हैं, मुसलमान भी हैं, सिख भी हैं, बौद्ध भी हैं, जैन भी हैं, ईसाई भी हैं, ये सब रहते हैं और सह अस्तित्व की भावना है, एक साथ ही ये सारे लोग रहते हैं। तो उत्तर प्रदेश में हर एक धर्म से संबंधित कुछ ना कुछ महत्वपूर्ण स्थान भी हैं, जैसे काशी विश्वनाथ मंदिर है बनारस में, इलाहाबाद में संगम है, तो लखनऊ में जामा मस्जिद है। वैसे ही अगर हम बात करें कौशाम्बी की, तो कौशाम्बी जैन और बौद्ध धर्म दोनों के लिए आकर्षण का केंद्र है। अयोध्या जहां एक तरफ भगवान श्री राम से जुड़ी हुई है, वहीं दूसरी तरफ जैन के तीर्थंकरों से भी जुड़ी हुई है।
इस तरह से यहाँ जो धर्म है वो सह अस्तित्व के साथ एक धर्म दूसरे धर्म के साथ रहता है। कला और साहित्य की बात करें तो उत्तर प्रदेश में कला और साहित्य की एक समृद्ध परंपरा है। इसमें संगीत, नृत्य, चित्रकला, ये सब चीज़ें देखने को आपको मिलती हैं और वो हम लोग डिटेल में डिस्कस भी करेंगे। फिर बात करें साहित्य की तो यह राज्य अपने शास्त्रीय संगीत, कथक, ठुमरी और चैती जैसे नृत्यों के लिए भी प्रसिद्ध है। एक तो ये आप समझिए। दूसरा, जब आप साहित्य की बात कर रहे हैं तो वैदिक साहित्य के बारे में मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि ऋग्वेद तथा अन्य हिंदू के जो पुराण हैं, हिंदू धर्म के पुराण हैं, उनकी रचना भी उत्तर प्रदेश में ही गंगा के मैदान पर हुई थी। तो वो भी आप जरूर यहाँ याद रखिएगा। भोजन की बात करें तो भोजन विविध व्यंजन उत्तर प्रदेश में हैं। शाकाहारी और मांसाहारी हर प्रकार के व्यंजन उत्तर प्रदेश में शामिल हैं। और जैसे आप कहिए तो लखनऊ में कबाब मिलेगा आपको, बिरयानी, चाट, गुलाब जामुन, रसमलाई, मीठे व्यंजन, ये सब प्रसिद्ध भोजन है उत्तर प्रदेश के। उत्तर प्रदेश के त्यौहार, तो प्रदेश प्रदेश की बात क्या करें, पूरे भारत की ही बात कर लें तो भारत जो है उसमें बहुत सारे त्यौहार हैं। प्रतिदिन कोई ना कोई त्यौहार है, चाहे वो किसी धर्म से संबंधित हो या जनरल हो। त्यौहार उत्तर प्रदेश में ही नहीं बल्कि पूरे भारत में बहुतायत में है। और उसी कड़ी में अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करें तो साल भर कई त्यौहार मनाए जाते हैं। दिवाली, होली, ईद, नवरात्रि, दशहरा, ये सब प्रमुख त्यौहार हैं। हस्तशिल्प की बात करें तो उत्तर प्रदेश अपने पारंपरिक हस्तशिल्प के लिए जाना जाता है, जिसमें कि चिकनकारी प्रमुख है। चिकनकारी एक कढ़ाई है जो कि आप लखनऊ के बारे में सुने हैं तो लखनऊ में चिकन पहना भी जाता है और चिकन खाया भी जाता है, ऐसा बताया जाता है। फिर पीतल के बर्तन मुरादाबाद इससे संबंधित जगह है, लकड़ी के खिलौनों के लिए भी प्रसिद्ध है जगह। और ये हस्तशिल्प राज्य की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत के लिए एक वसीयतनामा है और स्थानीय लोगों। तो यहाँ तक आपने समझा। अब हम सातवां पॉइंट बात करते हैं खेल की। खेल की भी समृद्ध संस्कृति रही है उत्तर प्रदेश में। हॉकी, कबड्डी ये सब राज्य के लोकप्रिय खेल हैं। और इसके साथ ही अब ये देखिए, राज्य ने सुरेश रैना, मोहम्मद कैफ और पीयूष चावला जैसे कई प्रसिद्ध एथलीट दिए हैं। इसके अलावा कुछ चीज़ें आप और समझिए, जब आप खेल की बात कर रहे हैं और जब आपको आंसर राइटिंग करना हो तो आप एक ओ डी ओ पी आपको पता होगा, वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट, एक वो योजना है, उसमें आप जोड़ सकते हैं वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट को हस्तशिल्प से संबंधित चीज़ों में जोड़ सकते हैं। और वन डिस्ट्रिक्ट वन गेम, एक राज्य, एक सॉरी, एक जिला एक खेल, ये योजना भी है, तो इस योजना से भी आप इस उत्तर में जोड़ सकते हैं इसको। उसके बाद राज्य की संस्कृति विभिन्न क्षेत्रीय प्रभावों से आकार लेती है, जैसे लखनऊ में अवधी संस्कृति है, मथुरा की ब्रज संस्कृति है, झांसी की बुंदेलखंडी संस्कृति है, फैजाबाद की अवधी संस्कृति है, पूर्वी उत्तर प्रदेश की भोजपुरी संस्कृति है। अब इसको क्षेत्र के हिसाब से हम समझेंगे कि उत्तर प्रदेश में जो अलग-अलग क्षेत्र हैं, चाहे वो अवध क्षेत्र हो, ब्रज क्षेत्र हो, या पूर्वांचल क्षेत्र हो, या बुंदेलखंड का क्षेत्र हो, उनकी संस्कृतियों को हम अलग-अलग पढ़ेंगे ताकि और अच्छे से हम इस बात को समझ पाएँ। तो सबसे पहले बात करते हैं अवध की।
राज्य की जो राजधानी है लखनऊ, वो अवध के क्षेत्र में आती है और यह अपनी परिष्कृत संस्कृति, उत्तम भोजन और सुरुचिपूर्ण कला और संगीत के लिए जाना जाता है। लखनऊ को या अवध को आप कह सकते हैं। इसके अलावा यह शहर कविता और साहित्य के लिए भी जाना जाता है। कविता और साहित्य की जब बात हो रही है तो आप कुछ प्रमुख शायर जैसे कि वाजिद अली शाह, जो कि वो वहाँ के नवाब भी थे, तो वो शायरी भी करते थे, उनका नाम आप ले सकते हैं। खुमार बाराबंकवी का नाम ले सकते हैं। तो ये लोग जो हैं ये कविता और साहित्य को बढ़ावा देने में इनका योगदान है। उसके अलावा लखनऊ का व्यंजन अपने आप में पूरी, पूरे भारत में जाना जाता है। फिर बात करें पूर्वी उत्तर प्रदेश में स्थित फैजाबाद अपनी समृद्ध अवधि संस्कृति के लिए जाना जाता है, जो इसके साहित्य, संगीत और कला में परिलक्षित होता है। राम जन्मभूमि मंदिर का उल्लेख, जिसे कि हिंदुओं का सबसे पवित्र स्थल माना जाता है। अब देखिए, ये बताने का कारण क्या है? ये बताने का फ़ायदा ये है कि आपको एक बेसिक जानकारी हो रही है कि क्या-क्या पॉइंट्स आ रहे हैं, लेकिन इन पॉइंट्स को एज it is अगर आप अपने आंसर में लिखेंगे तो उतना प्रभाव नहीं छोड़ पाएंगे। उसके लिए आपको थोड़ा खुद से मेहनत करनी पड़ेगी। वो मेहनत होगी उदाहरणों के पीछे आप जाएंगे, कुछ फैक्ट ढूंढ कर आप लाएंगे और उस फैक्ट, उस उदाहरण से अपने उत्तर को फीड करेंगे, तब जाके एक शानदार उत्तर तैयार होगा। जैसे उत्तर प्रदेश की संस्कृति पर टिप्पणी लिखिए, तो ये सात आठ पॉइंट मैंने बताए, इन्हीं पॉइंट में आपको अलग से एग्जाम्पल जोड़ना है। जब आप कहेंगे कि उत्तर प्रदेश साहित्य, उत्तर प्रदेश का साहित्य बहुत समृद्ध है, यहाँ की संग, यहाँ की यहाँ का संगीत बहुत समृद्ध है, तो वहाँ आप बताएंगे कि यहाँ से फलाने साहित्यकार निकले हैं, फलाने कलाएँ निकली हैं, कथक का विकास कैसे हुआ, ये सब चीज़ों को आप बताएंगे वहाँ पे, ठीक है। फिर बात करें पश्चिमी उत्तर प्रदेश, तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश में स्थित मथुरा को भगवान कृष्ण का जन्म स्थान माना जाता है और अपने भक्ति संगीत के लिए भी ये क्षेत्र प्रसिद्ध है। रासलीला, ब्रज की होली, लठमार होली आपने सुना होगा। यह क्षेत्र अपने पारंपरिक हस्तशिल्प जैसे पीतल के बर्तन, अब ये पश्चिमी उत्तर प्रदेश में मुरादाबाद है, वो पीतल के बर्तन के लिए जाना जाता है। फिर बुंदेलखंड की बात की गई तो झांसी की एक समृद्ध विरासत सामने आती है। जैसे ही हम बुंदेलखंड का नाम लेते हैं, हमारे सामने झांसी की एक समृद्ध सांस्कृतिक विरासत दिखती है। कला हो, संगीत हो, नृत्य हो, या फिर अपने प्राचीन किले और महल हो, यहाँ पे जो चंदेल वंश के शासक रहा करते थे, तो उससे संबंधित, चाहे बुंदेलखंड की संस्कृति की बात करिए, चाहे बुंदेलखंड में जो किले या महल हैं उसकी बात करिए, तो गौरवशाली इतिहास है बुंदेलखंड का। फिर पूर्वी उत्तर प्रदेश की बात करें तो ये जीवंत भोजपुरी संस्कृति के लिए जाना जाता है। इसमें लोक संगीत, नृत्य और रंगमंच में परिलक्षित होता है ये चीज़ें। और लिट्टी, ये उत्तर प्रदेश, अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा मैं आपको बताना चाहूँगा, जब आप पूर्वी उत्तर प्रदेश की लिख रहे हैं तो भोजपुरी संस्कृति आपने बताई, तो यहाँ पर कुछ भोजपुरी लेखकों के नाम या कुछ भोजपुरी विधा की जो लोकगीत हैं उनका नाम, जैसे चैती हो गया, कजरी हो गया, रसिया, रसिया तो नहीं, चैती हो गया, कजरी हो गया, तो ये सब आप यहाँ पे उल्लेख करेंगे। उसके बाद हम बात करें अंत में उत्तर प्रदेश में एक समृद्ध और विविध सांस्कृतिक विरासत जो विभिन्न क्षेत्रीय प्रभावों और ऐतिहासिक घटनाओं से आकार लेती है, राज्य की संस्कृति इसकी कला, संगीत, साहित्य, व्यंजन, वास्तुकला में परिलक्षित होती है। देखिए, जब भी उत्तर प्रदेश की संस्कृति पूछेगा तो आप क्या बताएंगे? ये कुछ पॉइंट है, कला, संगीत, साहित्य, व्यंजन और वास्तुकला। इसके अलावा धर्म वगैरह भी मैंने आपको बताया, खेल बताया, भोजन बताया, साहित्य बताया, वो सब पॉइंट जब आप जोड़ देंगे तो आपका आंसर तैयार होगा। तो ये पॉइंट नंबर थ्री था। अब हम बढ़ते हैं पॉइंट नंबर फोर की ओर, और इसके बाद हमारे इस सिलेबस का ये जो टॉपिक है उसका पॉइंट नंबर वन ख़त्म हो जाएगा। उत्तर प्रदेश के प्राचीन शहर। तो उत्तर प्रदेश कई प्राचीन शहरों का घर है, इसमें कोई संदेह नहीं होना चाहिए। राज्य के इतिहास और संस्कृति को आकार देने में इन शहरों का महत्वपूर्ण स्थान रहा है। और इसी कड़ी में हम बात करें तो वाराणसी की बात करते हैं सबसे पहले। वाराणसी को काशी के नाम से भी जाना जाता है और दुनिया के सबसे पुराने शहरों में से एक इसको माना जाता है। हिंदुओं का एक पवित्र शहर है, घाटों का शहर कहते हैं इसको, अपने घाटों के लिए जाना जाता है। और विभिन्न धार्मिक संस्कार भी यहाँ पर होते हैं। उसके अलावा यहाँ के घाट अलग-अलग रूप में मशहूर हैं, जैसे मणिकर्णिका घाट है जो श्मशान घाट के रूप में मशहूर है, जिसको महाश्मशान भी कहा जाता है। उसके अलावा अस्सी घाट है, उसके अलावा दशाश्वमेध घाट है जो कि अपनी गंगा आरती के लिए पूरी दुनिया में जाना जाता है। इसका इतिहास तीन हज़ार वर्ष से पुराना है। बनारस के बारे में और भी बहुत कुछ आप लिख सकते हैं, चाहे तो आप उसको जैन धर्म से जोड़ दें, चाहे तो आप उसको हिंदू धर्म से जोड़ दें, जैसे भी आप चाहें इसको जोड़कर लिख सकते हैं। बात करें मथुरा की, तो ये भी एक प्राचीन शहर है और उत्तर प्रदेश के पश्चिमी भाग में है और उसके साथ ही साथ ये भगवान कृष्ण से जुड़ा हुआ है। तो रासलीला और भगवान कृष्ण की लीलाओं से संबंधित ये महत्वपूर्ण स्थान है। भगवान कृष्ण का जन्म यहाँ माना जाता है कि हुआ, ठीक है। तो हिंदुओं के लिए महत्वपूर्ण तीर्थ स्थल। उसके बाद बात करें अयोध्या की, तो अयोध्या उत्तर प्रदेश के पूर्वी भाग में, सॉरी उत्तरी भाग में स्थित एक शहर है जो भगवान राम का, भगवान राम की जन्मभूमि है और यहाँ पर भगवान राम की का भी मंदिर बना है, भव्य मंदिर, तो उसके बारे में भी आप ज़रूर जानते होंगे। फिर बात करें कन्नौज की, तो कन्नौज का इतिहास भी बहुत पुराना है और अगर आपने भारत का इतिहास पढ़ा है तो हर्षवर्धन से लेकर पूर्व मध्यकाल के त्रिपक्षीय संघर्ष तक कन्नौज का स्थान बहुत महत्वपूर्ण रहा है। कन्नौज के उदय के पीछे या कन्नौज के लिए जो कॉन्टेस्ट होते रहे हैं उसमें सबसे महत्वपूर्ण कारण यदि मैं देख पाता हूँ, या आप भी देख पाएंगे, इतिहासकार देख पाते हैं, मैं क्या देख पाता हूँ, तो आप समझेंगे कि इसकी स्ट्रेटेजिक लोकेशन एक तो सामरिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है और दूसरा कि ये एक बहुत ही उर्वर मैदान है गंगा का। तो दुनिया के सबसे उर्वर मैदानों में एक है गंगा का मैदान और गंगा के मैदान से जुड़ा हुआ है, तो इसलिए ये महत्वपूर्ण हो जाता है। प्राचीन शहर है और गुप्त काल में यह व्यापार और संस्कृति का प्रमुख केंद्र था और आप हर्षवर्धन से जोड़ सकते हैं कि हर्षवर्धन ने अपनी राजधानी बनाई और जो पाल प्रतिहार राष्ट्रकूट का त्रिपक्षीय संघर्ष हुआ, उसमें इसका नाम आता है और इसी के लिए हुआ था वो, और वो एक लंबी कड़ी है जो आपने इतिहास में, मध्यकालीन इतिहास में पढ़ा होगा। खैर, आगे बढ़ते हैं, सारनाथ की तरफ चलते हैं। सारनाथ वाराणसी के पास ही स्थित है और भगवान बुद्ध ने अपना पहला उपदेश धर्म चक्र प्रवर्तन यहीं पर दिया था, तो ये इसलिए महत्वपूर्ण स्थान है। और सारनाथ में स्तूप भी है जो बौद्ध धर्म से संबंधित है। कमेंट करके बताइए कि स्तूप का नाम क्या है, पिछले वीडियो में बताया गया था। बात करें इलाहाबाद की, तो इलाहाबाद को प्रयागराज के नाम से जाना जाता है। उत्तर प्रदेश के दक्षिणी भाग से भाग में है, बहुत प्राचीन शहर है और अपने संगम के लिए जाना जाता है। गंगा यमुना सरस्वती का संगम हो या कुंभ का मेला हो, इसके लिए जाना जाता है। उसके बाद उत्तर प्रदेश, अब देखिए उत्तर प्रदेश के बहुत सारे ऐसे शहर हैं जिनका नाम इसमें नहीं लिया गया, जैसे कि लखनऊ का नाम आप ले सकते हैं, उसके अलावा आप झांसी का नाम ले सकते हैं। तो ये जो शहर हैं इनकी अपनी, इनका अपना महत्व है, चाहे वो सांस्कृतिक दृष्टि से हो या फिर वो आ, किसी अन्य दृष्टि से हो, व्यापारिक दृष्टि से भी हो सकता है। तो अब चूंकि उत्तर प्रदेश के प्राचीन शहर पर यदि आपको प्रश्न आ जाए कि उत्तर प्रदेश की प्राचीन शहरों की महत्ता पर टिप्पणी लिखिए, तो आप कुछ ही शहर लिख पाएंगे, पाँच या छः शहरों का नाम ही लिख पाएंगे और दो तीन को बस ऐसे ही पैराग्राफ में मेंशन करके आगे बढ़ जाएंगे, क्योंकि वहाँ समय का भी कंस्ट्रेंट होता है कि कितने समय में आपको उत्तर लिखना है। तो इस तरह से बात की जाए तो जो पहला टॉपिक था हमारा UP special GS paper five के पॉइंट नंबर वन के अंतर्गत, जिसमें उत्तर प्रदेश का इतिहास, उत्तर प्रदेश की सभ्यता, उत्तर प्रदेश की संस्कृति और उत्तर प्रदेश के प्राचीन शहरों के बारे में पढ़ना था, वो इस वीडियो के माध्यम से समाप्त होता है। अगली वीडियो में हम बात करेंगे टॉपिक नंबर टू की, और वो टॉपिक मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, वो टॉपिक होगा वास्तुकला, उनका महत्व और रखरखाव, उत्तर प्रदेश के संग्रहालय, पुरालेख और पुरातत्व। बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।